Morning dear students, कैसे बेटा आप सब लोग। चलिए भाई शुरुआत करने वाले हैं अपन बहुत अच्छे चैप्टर की। चैप्टर तो वैसे चल ही रहा है mineral nutrition, बट टॉपिक एक और अच्छा आने वाला है अपने सामने। जैसे कि आपको दिख ही रहा है यहाँ पे mechanism of absorption of elements अपन देखने वाले हैं कि एलिमेंट्स को एब्जॉर्ब कैसे करना है। ये तो अपन ने देख ली कि एलिमेंट्स ये होते हैं, फलाना ढिमकाना, क्रिटिकल कॉन्सेंट्रेशन ये होते हैं, वो काम करते हैं, इसकी कमी से होता है, इसके ज्यादा होने से ही होता है। पर अब ये देखने कि एब्जॉर्ब कैसे करते हैं और होते कहाँ हैं। पहले तो देखना है कि होते कहाँ हैं, कैसे लिए जाते हैं और कैसे एब्जॉर्ब किए जाते हैं, वो सब अपन देखने वाले हैं। चलिए आइए शुरुआत करते हैं mechanism of absorption of elements से। The mechanism of absorption of elements by plants has carried out in isolated cells, tissues और लीव्स। या तो सेल्स के अंदर होगा, टिश्यूज के अंदर होगा और लीव्स के अंदर होगा। इनके थ्रू जो है एब्जॉर्प्शन होता है एलिमेंट्स का। अगर अपन बात करें यहाँ पे basically studies reveal that process of absorption can be characterized in two main phases. जो प्रोसेस है एब्जॉर्प्शन का मिनरल्स का प्लांट्स के अंदर, उसको दो मेन फेजेस में अपन बांट सकते हैं। पहला, the first phase, initial rapid uptake of ions into the apoplast. जो एपोप्लास्ट है उसके अंदर जो है बेसिकली वो जो प्रोसेस होती है, जो पैसिव अपटेक होता है आयंस का, वो रैपिड इनटेक होता है आयंस का, ठीक है, एपोप्लास्ट के अंदर। ये पैसिव प्रोसेस होती है बेटा, ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि डायग्राम आपको पता है, यहाँ पे अपन ने पहले ही बात करी हुई है कि एपोप्लास्ट के थ्रू यहाँ पे मिनरल्स आयन जो है पैसिव प्रोसेस के थ्रू वहां पे जाते हैं। सेकंड आता है, सेकंड फेज जो आता है वो आयंस का आता है, वो सिम्प्लास्ट के अंदर जो मूवमेंट होता है वो आता है। तो पहले एपोप्लास्ट के अंदर जाएंगे फ्री स्पेस के अंदर, और उसके बाद मूव करेंगे बेटा वो सिम्प्लास्ट के अंदर, जहां पे उनको जाना पड़ेगा एक्टिव प्रोसेस से, किसके थ्रू, एटीपी यूज करते हुए उनको वहां पे जाना पड़ेगा। और एटीपी यूज करने की जरूरत कहां पड़ी, the passive movement of ions into the apoplast from the cell along the concentration gradient is usually occurs through ion channels. वो तो जो एपोप्लास्ट के अंदर हो रहा है वो तो आयन चैनल्स के थ्रू हो जाएगा, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन हो जाएगा। कैसा हो जाएगा बेटा, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन हो जाएगा, वो तो आयंस का होगा, तो पैसिव मूवमेंट ही एपोप्लास्ट के अंदर पर, पर कैसा होगा, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। आयंस बेटा आयंस फॉर्म में तो आयंस आएंगे तो उनको ट्रांसपोर्ट चैनल्स की रिक्वायरमेंट तो पड़ेगी ना, तो ट्रांसपोर्ट चैनल वहां पे कौन प्रोवाइड करता है, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन प्रोवाइड करते हैं। हालांकि बिना एटीपी के यूज के करते हैं, पर फिर भी अपन ने facilitated diffusion transport in plants के अंदर पढ़ा है कि वहां पे ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि आयंस फॉर्म में जो है मिनरल्स यहाँ पे रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सिम्प्लास्ट की। तो सिम्प्लास्ट के अंदर अगर आपको क्या करना है, एंट्री या एग्जिट कराना है किसी भी mineral nutrient का आयंस के फॉर्म में, तो वो एक्टिव प्रोसेस के थ्रू ही हो पाएगा। अगर अपन बात करें आयंस का जो मूवमेंट है वो फ्लक्स कहलाता है बेटा। अगर अंदर मूव कर रहे हैं तो इनफ्लक्स कहलाता है, और बाहर मूव कर रहे हैं तो इफ्लक्स कहलाता है। अगर अंदर मूव कर रहे हैं तो इनफ्लक्स, बाहर मूव कर रहे हैं तो इफ्लक्स, सेल के अंदर मूव कर रहे हैं तो इनफ्लक्स, सेल के बाहर मूव कर रहे हैं तो इफ्लक्स कहलाता है। अगर अपन बात करें कुछ एमसीक्यूज की इसके बेस पे, तो inward movement into the cells क्या कहलाता है बेटा, efflux, passive transport, active transport या इनफ्लक्स। मेरे बच्चे बच्चे को पता है कि ऑप्शन क्या जाने वाला है, कंप्यूटर मास्टर लॉक कर दिया जाए फोर्थ ऑप्शन इनफ्लक्स, बिल्कुल करेक्ट आंसर।
आगे अपन टॉपिक देखें बेटा, translocation of solutes and soil as reservoir of essential elements. ये टॉपिक हम क्यों पढ़ रहे हैं बेटा, कि हमें ये देखना है कि मिनरल एलिमेंट्स जो सॉइल में थे वो सॉइल से निकल के, ये तो अपन ने देख लिया कि वो एब्जॉर्ब एपोप्लास्ट के थ्रू या सिम्प्लास्ट के थ्रू, सॉरी एपोप्लास्ट के थ्रू होंगे पहले तो, फिर सेकंड फेज में किसके थ्रू होंगे, सिम्प्लास्ट के थ्रू होंगे, एक्टिव एब्जॉर्प्शन होगा। अब अपन ये देखने जा रहे हैं बेसिकली कि ट्रांसलोकेशन कैसे होगा, जो रूट्स में है वो ऊपर तक कैसे जाएंगे भाई, जो रूट्स में है उनको ऊपर तक पहुंचाना, पूरा लीव्स तक, ब्रांच तक, फोटोसिंथेसिस जहां हो रहा है या मेटाबॉलिज्म जहां हो रहा है, हर एक सेल तक हमें पहुंचाना है, सेल सेल तक पहुंचाना है। मेटाबॉलिज्म में पार्ट लेने वाले वो mineral न्यूट्रिएंट्स, तो बेसिकली हमें सेल सेल तक पहुंचाना है, तो ऊपर तक पहुंचाना पड़ेगा, तो वो ट्रांसलोकेट कैसे होंगे रूट से लेकर ऊपर तक। और उसके अलावा सॉइल की हम भूमिका देखेंगे यहाँ पे कि सॉइल रिजर्वियर की तरह कैसे एक्ट करता है mineral nutrient के। चलिए आइए पहला देखते हैं translocation of solutes. Mineral salts are translocated through xylem and ascending stream of water which is pulled up through transpirational pull. जो नीचे के जो सॉल्यूट्स हैं वो ट्रांसपिरेशनल पुल के थ्रू एसेंट ऑफ सैप, याद आया कुछ? बिल्कुल याद आया होगा मेरे बच्चे को, शाबाश। ये हुई ना बात यार, ऐसे ही बिल्कुल स्ट्राइक करते रहना चाहिए। जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ प्लांट्स पढ़ा था उसमें अपन ने पढ़ा था कि ट्रांसपोर्टेशन पुल के थ्रू वाटर और इनऑर्गेनिक सॉल्यूट्स, सॉल्यूट्स इनऑर्गेनिक और जो है बात करें अपन, वो कौन लेके जाता है, जाइलम लेके पहुंचाता है ऊपर तक। तो वही यहाँ पे बात हो रही है इनऑर्गेनिक सॉल्यूट्स मतलब mineral न्यूट्रिएंट्स की बात कर रहे हैं अपन यहाँ पे, और जाइलम के थ्रू वो ऊपर तक जाते हैं ट्रांसपिरेशन पुल के थ्रू। आगे अपन बात करें कि जाइलम शेप का अपन ने एनालिसिस किया और एनालिसिस किया तो वहां पे अपन को देखने को मिला कि भैया mineral nutrient वाकई कौन लेके जा रहा था, जाइलम लेके ही जा रहा था। ठीक है, अगर अपन बात करें soil as a reservoir of essential elements की, नेक्स्ट टॉपिक जो अपन देख रहे हैं सॉइल रिजर्वियर कैसे एक्ट करता है एसेंशियल एलिमेंट्स का। अगर अपन बात करें मेजॉरिटी ऑफ द न्यूट्रिएंट्स की जो एसेंशियल होते हैं ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट ऑफ प्लांट्स के लिए, वो अवेलेबल होते हैं due to breakdown and weathering of rocks. जो वेदरिंग अपन ने बेटा एसएसटी में पढ़ा है, साइंस में पढ़ा है, जो जूनियर क्लासेस है उसके अंदर की वेदरिंग एंड बेटा बात करें कि है ना वेदरिंग और वहां पे जो ब्रेकिंग ऑफ रॉक्स होती है उनकी वजह से क्या बनते हैं बेटा, सॉइल बनते हैं। अब सॉइल बनते हैं और बने किससे हैं, वेदरिंग ऑफ रॉक्स से। ठीक है, इस तरह से वेदरिंग ऑफ रॉक्स से बेटा सॉइल बन गया। अब बना किससे, सॉइल वेदरिंग ऑफ रॉक्स से। इस वजह से बेटा जो सॉइल्स होते हैं ना वो एनरिच होते हैं, जिस हिसाब की रॉक से वो बने, जो पेरेंट मटेरियल कहलाता है, सॉइल का जो पेरेंट मटेरियल कहलाता है वो रॉक कहलाती है। रॉक जिस मटेरियल, जिस रॉक के अंदर वो मिनरल सबसे ज्यादा रहेगा तो उसी के जब वो सॉइल बनेगा वेदरिंग होके, तो उस सॉइल के अंदर भी मिनरल वो सबसे ज्यादा रहेगा। अगर अपन बात करें आगे कि since they are derived from the rock minerals, their role in plant nutrition is referred to as mineral nutrition. उनका रोल जो है प्लांट के अंदर वो mineral nutrition कहलाता है। क्यों कहलाया mineral nutrition? क्योंकि वो रॉक मिनरल से बने हैं, रॉक्स की वेदरिंग से बने हैं, इसे mineral nutrition कहलाया। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे मिनरल न्यूट्रिएंट्स आपको सॉइल के अंदर दिखाई दे रहे हैं। कुछ आपको बाहर से वेदर के थ्रू मिल जाएंगे, कुछ आपको बाहर से जो है अंदर से सॉइल के थ्रू मिल जाएंगे। Soil consist of wide variety of substances. Soil जो है वाइड वेराइटी ऑफ सब्सटेंसेस का बना होता है, जिसमें ह्यूमस आ गया, जो है न्यूट्रिएंट्स आ गए, बहुत सारी चीजें न्यू और भी बहुत सारी चीजें आ गई। Soil not only supplies mineral but also harbours nitrogen fixing bacteria, other microbes. बहुत सारे माइक्रोब्स उसके अंदर होते हैं, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया उसके अंदर होते हैं। उसके अलावा उसके अंदर बहुत सारी चीजें होती है बेटा, सिर्फ mineral nutrient ही नहीं होते, और भी बहुत सारी चीजें होती है। ह्यूमस होता है, एयर होती है, कैपिलरी वाटर होता है जो रूट सप्लाई करती है प्लांट्स को ऊपर की तरफ। बात करें अपन ये यहाँ पे राइजोबियम बैक्टीरिया आपको दिखाई रखे हैं। अगर अपन बात करें वाटर यहाँ पे होता है, यहाँ पे बात करें कि यहाँ पे एयर होती है, और इसी का अपन ने एनालिसिस करके पता लगाया कि सॉइल एज ए रिजर्वियर है किसका, बहुत सारी चीजों का। Since deficiency of essential mineral affect the crop yield, चूंकि डेफिशिएंसी mineral nutrient की बहुत सारे जो है क्रॉप यील्ड को अफेक्ट करती है, और हर एक न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी हर एक पर्टिकुलर सिम्टम दिखाती है, तो उस सिम्टम को देखते हुए हम उस पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट को प्रोवाइड कर सकते हैं प्लांट के अंदर। किसके थ्रू? फर्टिलाइजर्स के थ्रू। अगर हम बात करें नाइट्रोजन, पोटेशियम, फॉस्फोरस, सल्फर और बात करें मैंगनीज, आयरन और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की, तो इनको हम फर्टिलाइजर्स के थ्रू बेटा सप्लाई कर सकते हैं क्रॉप के अंदर। बाहर से तो मिल ही रहे हैं, पर अगर डेफिशिएंसी हो गई तो हम फर्टिलाइजर्स के थ्रू भी इनको सप्लाई कर सकते हैं। समझ तो रहा है ना लाला, बहुत सिंपल सी बात है यार। अब कुछ एमसीक्यूज इसके बेसिस पे अपन सॉल्व करेंगे बेटा। Mineral salts are translocated through, mineral salts किसके थ्रू ट्रांसलोकेट होते हैं? रूट्स, जाइलम, रूट हेयर्स या नन ऑफ these. Obviously बात है, अपन पढ़ के निपटे अभी बेटा कि जाइलम ही मेन क्या है, ट्रांसपोर्टेशन मीडियम है नीचे से ऊपर ले तक जाने का, तो जाइलम सेकंड ऑप्शन लॉक कर दिया जाए कंप्यूटर महाशय, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगर अपन बात करें सेकंड क्वेश्चन की, fertiliser supplied as micro nutrient, fertiliser जो माइक्रो न्यूट्रिएंट की फॉर्म में सप्लाई किए जाते हैं, जैसे कि कॉपर, नाइट्रोजन, फास्फोरस, सल्फर। अपन ने मैक्रो और माइक्रो दोनों पढ़े हैं। कॉपर की बात करें तो अपन बेटा कैसा है वो, माइक्रो है कि मैक्रो है? माइक्रो। नाइट्रोजन की बात करें तो मैक्रो है, ठीक है। सल्फर की बात करें तो मैक्रो है, फास्फोरस की बात करें तो मैक्रो है। तो माइक्रो न्यूट्रिएंट तो यहाँ पे सिर्फ कॉपर हुआ। फर्स्ट ऑप्शन लॉक कर दिया, बिल्कुल कॉपर यहाँ पे सही आंसर है। बात कर अपन एपोप्लास्ट एंड सिम्प्लास्ट की, movement of elements are respectively. Apoplast के अंदर मूवमेंट जो होता है एलिमेंट्स का वो कैसे होता है, और सिम्प्लास्ट के अंदर जो मूवमेंट होता है वो कैसे होता है। जैसा कि आप जानते हैं कि एपोप्लास्ट के अंदर तो बेटा मैंने बताया अभी अभी कि पैसिव होता है यार, अभी अभी पढ़ा है अपन ने कि पैसिव मूवमेंट होता है वहां पे फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, और सिम्प्लास्ट की अपन ने बात करें तो एक्टिव होता है वहां पे। तो सेकंड ऑप्शन लॉक कर दिया जाए कंप्यूटर मास्टर, बिल्कुल करेक्ट आंसर। यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं किसकी, अपन बात कर रहे हैं यहाँ पे आ, कुछ एमसीक्यूज की जो अपन ने देखे कि भैया इस तरीके से जो मूवमेंट होता है पैसिव मूवमेंट होता है। फिर अपन ने बात करी पैसा पहला फेज पैसिव का, दूसरा फेज एक्टिव का। फिर अपन ने देखा ये टॉपिक कि भाई सॉइल रिजर्वियर की तरह एक्ट करता है, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे, वैसे तो अपन को नेचर से सुनने को और देखने को मिल जाते हैं और प्लांट को भी मिल जाते हैं बहुत सारे न्यूट्रिएंट, पर बेसिकली अगर किसी की डेफिशिएंसी हो जाए लाला तो वो कैसे दी जाएगी, फर्टिलाइजर के थ्रू दी जाएगी। तो हर एक प्लांट जिसकी डेफिशिएंसी के सिम्टम शो हो रहे हैं न्यूट्रिएंट के, वो न्यूट्रिएंट अपन को बाहर से फर्टिलाइजर के फॉर्म में देने को अवेलेबल होता है। ये अपन ने बात करी कुछ न्यूट्रिएंट्स की, उनके डेफिशिएंसी की और वो कैसे एक्ट कर सकता है, सॉइल उनको कैसे प्रोवाइड करता है, वो सब चीजें। बाकी बातें पर जो है नाइट्रोजन का अपन को मेटाबॉलिज्म देखना है अगले लेक्चर में, और उसको कैसे सॉइल के अंदर फिक्स किया जाता है और प्लांट को कैसे अवेलेबल होता है नाइट्रोजन, जो कि एक बहुत बड़ा मैक्रो न्यूट्रिएंट है, एसेंशियल न्यूट्रिएंट है प्लांट के लिए, वो अपन देखेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए thank you and take care.